हेलो गॉष, आज हम थेंथ कलास का एक VVI कोस्चन जो अनुपात निर्नाई बिधी लेकर के आये हैं और देखिए इसको हम कैसे बनाते हैं थेंथ कलास के लिए तो VVIV है देखिए अनुपात नेनाई वीदी बनाने के लिए जो ब्रावर का दाये साइड है और देख रहे हैं यह ब्रावर के दाये साइड नाइन है यहां फोर है इसको हमको जीरो कर लेना है ब्रावर के दाये साइड तो ब्रावर के दाये साइड हम बता देख यह जीरो कैसे होगा देखिए समीकरान एक में बडाबर के दाय साइट 9 है फोर है इसको क्या करेंगे जो समीकरान दो में जो दिया हुआ है फोर उसको एक में मल्टीमल कर देंगे और जो दो है उसमें एक का multiple कर देंगे फिलीज हमारा वीडियो आप लोग को अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को बेल अगें टाम जिएगा और पलस में सब्सक्राइब भी कीजिए देखिए फिर इसके बाद हम कैसे बढ़ाएंगे इसको लिखेंगे समीकरान एक गुने फोर और दो क्रोस नाइन से गुना करने पर प्लीज हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक कीजिएगा देखिए अब हम इसको क्या करेंगे इसको multiple किजिए प्लास चार पंचे 20y बरावर 9.36 फिर हो गया नौतिया 27x प्लास 18y बरावर अब देखिए हम क्या करेंगे कि अब हम इसको क्या करेंगे अब इसको घटा देंगे आपको पता है कि अगर जिस संख्या के पीछे जिस संख्या के पीछे अगर कुछ भी मतलब कोई चीन अगर नहीं रहता है तो पलस का चीन छुपा हुआ रहता है तो घटाने में क्या करना पड़ता है चीन को हमको बदलना पड़ता है यहां पलस है तो यहां माइनस करना पड़ेगा यहां पलस है तो यहां माइनस करना पड़ेगा 0 हो जागा अब यहां में हम इसको क्या लिख सकते है 5X Equal देखिए बराबर के इस साइड़ा है साइड़ा कर रह जाते है y को यह पलस में तो यहां माइनस में हो जागा इसको बराबर हम लिख लेते हैं के माना ठीक है एक बात आपको हम बता देते है किसमे X और Y का मान निकालगा देखिए y का पीछे जो होगा वो X का भैलू हो जाता और जो X के पीछे होगा वो Y का भैलू हो जागा तो देखिए इसको यह हो जागा और इसका यह हो जागा देखिए यहां के माने है जो x के value जो हम लिखेंगे उस संख्या के साथ k को हम multiple कर लेंगे देखे, x equal क्या हो जागा? minus 2 k हो जागा और इसी तरह से y equal क्या हो जागा? 5 k हो जागा अब देखे, इससे आगे हम कैसे solve करते हैं? अब देखे, x का value हमको पता हो गया y का value पता हो गया तो अब हम लिखेंगे, अब समी करान 1 में x और y का मान रखने पर अब देखे, यह समी करान 1 क्या है हमको? 8x plus 5y equal 9 देखे, x का value हमको इतना हो पता और y का value इतना पता है लिखेंगे, 8 x minus 2k plus 5 x 5y equal 9 अब हम इसको क्या करेंगे? इसको cross multiple करेंगे minus 16k हो जागा plus 55,20, 5y equal 9 अब इसको हम क्या करेंगे? 25 में से solve को घटा देंगे हो जागा 9k equal 9 k equal क्या हो जागा? 9 by 9 इसको काट देंगे, एक मतलब k बराबर हमको कितना पता चल रहा है? एक चल रहा है अब हम क्या करेंगे? यही x में और y में क्या करेंगे हम? k का मान पूट कर देंगे लिखेंगे अब एक्स में k का मान रखने पर तो देखेंगे, एक्स बराबर क्या हो जागा? माइनस 2, k अब लिखेंगे, माइनस 2, क्रोस 1 क्या हो जागा? माइनस 2 कहने का आर्थ है, x का बहलू हमको माइनस 2 पता चल गया फिर y में k का मान रखने पर अब देखें, y क्या है? 5k है, हमको पता है कि k का बहलू कितना पता है? एक, इसमें करेंगे 5 क्रोस 1 मतला 5 हो गया तो इसी तरह से x का बहलू हो गया माइनस 2 और y का बहलू हो गया 5